ध्यान में रखकर।
नहीं, अब जाहिर है कि खड़गे जी तो यही कहेंगे, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि पिछली बार इतने विद्रोह थे पूरे में, लेकिन कांग्रेस दो राज्यों में बहुमत नहीं प्राप्त कर सकी, वोट के मामले में आगे नहीं।
हम्म हम्म
राजस्थान में तो दो दो पार्टियां बीजेपी से टूट के बन गई थी, पूरा फॉरवर्ड क्लास उसके खिलाफ था। इसके बावजूद अगर कांग्रेस ने नहीं किया, और इस समय कांग्रेस स्वयं पांच साल से शासन में है, एक नेता विद्रोह कर रहे हैं कि हमको बनाओ, उस नेता को लोग शांत नहीं कर पा रहे हैं। ऐसे स्थिति में अगर मान लीजिए कांग्रेस पार्टी उम्मीद कर रही है कि हम बहुत ज्यादा करेंगे, जबकि वहां की परंपरा है राजस्थान में हर बार सरकार बदलना, तो ये तो एक चमत्कार होगा। छत्तीसगढ़ पर जो ये बात कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ एकमात्र राज्य है जिसमें मुख्यमंत्री के ज्यादातर करीबी जो अफसर थे एकदम निकट के, वो सब भ्रष्टाचार के मामलों में जेल में हैं, उनके घरों से करोड़ों करोड़ों पकड़े गए हैं, अलग-अलग बिजनेस के डीलिंग्स के मामले सामने आए हुए हैं। तो क्या जनता इसको देख नहीं रही है कि वहां क्या हो रहा है? क्या ये चुनाव का बिल्कुल मुद्दा नहीं होगा कि उनका पर्सनल पीएस, पर्सनल सेक्रेटरी जो महिला थी, उसके घर से पैसे निकल रहे हैं और अंत में वो जेल में है, ऊपर से नीचे तक ये चीजें आ गई हैं। तो ये एक बड़ी
देखिए, आपने ये बात की, दुष्यंत जी इशारा करने लगे।
नहीं, मैं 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 आपको जवाब देना चाहता हूं।
तो एक दो बात सुनिए ना, एक दो बात मैं करूं। देखिए ऐसा है,
उनके उनके एक सेक्रेटरी को जो पकड़ा गया, उन्होंने टीवी पे आके दिखाया, आपके चैनल पे ही मैंने देखा, वो बता रहे हैं भाई ये मेरी शादी में खरीदा हुआ ज्वेलरी है, ये मेरे उसका है, पूरा हिसाब उन्होंने रख दिया। अब आपको ईडी का दुरुपयोग करना, जबरदस्ती उठा के जेल में डालना है, क्योंकि ईडी के द्वारा क्या है, एक निश्चित समय अवधि तक आप बिना चार्जशीट किए हुए भी व्यक्ति को बंद रख सकते हैं, तो आप उसका लाभ ले रहे हैं। आप Baghel साहब को बदनाम करना चाहते हैं।
दूसरी बात नहीं
पांच रुपए का आज तक कोई धोखाधड़ी आरोप Baghel जी के खिलाफ नहीं मिला है सर जी।
सर, ऐसा है ये आपका, आप ये अभी तक नहीं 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 Baghel जी के खिलाफ नहीं है, वो तो बात अभी तक आई नहीं है, लेकिन जो सारे अफसर जिसको उन्होंने चयन किया था इस समय, मैं आपको बता रहा हूं पूरे जिम्मेवारी के साथ कि भूपेश Baghel के जो भी सहयोगी और अफसर थे पुराने, उसमें सब पर आरोप हो, हो चुके हैं।
ठीक है, चलिए।